Hello friends, welcome to my channel tech Adda for success. NTPC diploma training जो वैकेंसी आई हुई थी तो उसका आज stage 1 का पहला शिफ्ट का एग्ज़ाम हो चुका है। तो इस वीडियो में उस एग्ज़ाम का review देखेंगे। यह वीडियो सभी ब्रांच वालों के लिए यूजफुल होगा। तो जैसे कि एग्ज़ाम पैटर्न दिया हुआ था, 40 क्वेश्चन इंग्लिश से, 40 क्वेश्चन एफटी से और 40 क्वेश्चन रीजनिंग से आया हुआ था। इसके लिए 2 घंटे टाइम मिला था। मैंने कई कैंडिडेट से बात किया तो मैक्सिमम लोग बोल रहे हैं कि पेपर मॉडरेट टू हार्ड था पेपर के लेवल, और मैक्सिमम लोग 65 से 75 के बीच में क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। 75 से ज़्यादा अटेम्प्ट करने वाला कोई बंदा नहीं मिला। सबसे पहले देखते हैं एफटी सेक्शन का। तो एफटी सेक्शन जितने भी कैंडिडेट से हम बात किए तो सारे लोग बोले कि एफटी सेक्शन हार्ड था। तो अर्थमेटिक से आया हुआ था ये, इसमें जीपी एपी, तो इससे आया हुआ था लगभग में 5 से 6 क्वेश्चन। एल्जेब्रा से भी क्वेश्चन था 4 से 5, इससे भी क्वेश्चन था लगभग में 8 से 9। परसेंटेज से भी 6 से 7 क्वेश्चन था। और इसके बारे में कोई नहीं बोला कि कितने क्वेश्चन था रेशियो प्रोपोर्शन से और time study time speed distance से। लेकिन जितने लोग से बात की है सब बोल रहे थे कि सब सिलेबस से ही आया हुआ था जो सिलेबस में दे रखा था। अब बात करते हैं रीजनिंग के बारे में। तो कुछ कैंडिडेट ने बोला कि रीजनिंग का क्वेश्चन इजी था और कुछ ने बोला कि हार्ड था। तो रीजनिंग में पोजिशनल और सीटिंग अरेंजमेंट से कई क्वेश्चन थे, लगभग में 5 से 6 क्वेश्चन थे, जिसमें linear seating arrangement, circular seating arrangement और एक पोजीशन वाला जिसमें 32 मंजिला बिल्डिंग ऐसे ही करके क्वेश्चन था। डायरेक्शन से थे कि अगर वो इस दिशा में खड़ा है तो उसका परछाई किस दिशा में आएगा, और डायरेक्शन से लगभग में 6 से 7 क्वेश्चन थे। और 6 से 7 क्वेश्चन वो शेड वाला था कि इस दिशा में है तो परछाई किस दिशा में होगा उसका। उसके बाद कोडिंग डिकोडिंग से लगभग में 10 क्वेश्चन था। सीरीज से भी 5 से 6 question, clock calendar binary logic से भी क्वेश्चन था।
और एजप्शन, इन सबसे भी क्वेश्चन था लगभग में, सिलेबस के हिसाब से ही क्वेश्चन दे रखा था। तो इसका लेवल मान के चलिए कि मॉडरेट टू हार्ड ही था इसका भी। नॉन वर्बल रीडिंग से रीजनिंग से भी चार से पाँच क्वेश्चन था इसमें। और इसमें रीजनिंग और जो अर्थमेटिक था तो एफटी का एफटी का दोनों का टाइम टेकन क्वेश्चन आया हुआ था, तो इसके वजह से ज़्यादा लोग अटेम्प्ट नहीं कर पाए। अब बात करते हैं इंग्लिश के बारे में। तो हिंदी मीडियम से जो लोग पढ़े थे उनसे बात करने पर वो लोग बतलाए कि इंग्लिश के क्वेश्चन हार्ड आया हुआ था, और लेकिन जो इंग्लिश मीडियम से पढ़े हुए थे वो बोले कि इंग्लिश का क्वेश्चन मॉडरेट ही था। तो पैराग्राफ से एक क्वेश्चन था, वर्बल एबिलिटी से भी क्वेश्चन था, सिनोनिम्स एंटोनिम्स से भी क्वेश्चन था, ग्रामर ग्रामर सेंटेंस एरर वगैरह से क्वेश्चन था लगभग में, स्पोर्ट एरर से चार क्वेश्चन था, नरेशन से एक क्वेश्चन था, सिनोनिम्स एंटोनिम्स से चार से पाँच क्वेश्चन था, ईडियम फ्रेज से चार से पाँच क्वेश्चन था। इससे भी जो लोग भी आज एग्ज़ाम दे के आ चुके हैं तो वो अपना रिव्यू दे सकते हैं कि क्वेश्चन का लेवल कैसा था और और कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए। इस वीडियो कमेंट में आप लोग रिव्यू दे सकते हैं। उसके बाद जिनका भी आगे एग्जाम है वो लोग मेरे WhatsApp group पर जुड़ जाइए। Thanks friend.